हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी टेस्टी के साथ बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट रेसिपी बता रही हूँ। वो भी घर के चावल और दाल से बनाएंगे और आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। कार्ब और प्रोटीन का परफेक्ट कॉम्बिनेशन। अभी आपने देखा मैंने एक कटोरी चावल ली है और उसी कटोरी से एक कटोरी चना दाल ली है। और वैसे मेरे चावल इडली बनाने के चावल हैं। आप अपने घर में जो चावल है वो यूज़ कर सकते हैं। दाल और चावल को आप अच्छे से धोकर रात को भी भिगो सकते हैं। अगर भूल जाएं और सुबह जल्दी बनाना है तो दो घंटे पहले भी भिगोकर आप ये डिश बना सकते हैं। चावल और दाल को अच्छे से धोकर हल्के गुनगुने पानी में भिगो देंगे। वैसे आप वीडियो में देख सकते हैं चावल के ऊपर बस आधा सेंटीमीटर उतना ही पानी आया है, ज़्यादा पानी नहीं डाला है मैंने। और मैं इसे दो घंटे तीन घंटे ही भिगो रही हूँ तो यही पानी यूज़ करूँगी पीसते समय। एक घंटे के बाद इसको देखेंगे, अगर चावल सारे ऊपर आ गए हैं और पानी सूख गया है तो थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। और अगर आप इसे रात में ही भिगो रहे हैं तो आपको ऊपर का पानी फेंकना पड़ेगा, दूसरा पानी डालकर पीसना पड़ेगा। चलिए इसे ढककर रख देते हैं। देखिए दो से तीन घंटे हो गए हैं, दाल और चावल तो अच्छे से फूल के आ गए हैं। ये पानी इसके लिए परफेक्ट रहा, मुझे ऊपर से पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी। चलिए इसे पीस लेते हैं। मैंने एक मिक्सी जार लिया है। मिक्सी जार बड़ा होने की वजह से एक ही बार पीसे जाएगा इतना आटा। आप चाहें तो दो बार करके भी पीस सकते हैं। चलिए दाल और चावल को मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। मुझे ये पानी थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, मैं इसमें से थोड़ा सा निकाल कर रख लूँगी। पीसने के बाद आटे की कंसिस्टेंसी को देखकर पानी को यूज़ करूँगी। देखिए मैंने आटा तो पीस लिया है पर ये पानी मुझे नहीं लगा है, मतलब इसकी कंसिस्टेंसी परफेक्ट हो गई है। वैसे आटे को देर तक पीस के पूरा बारीक करेंगे। आप चाहें तो इसे छान भी सकते हैं। अगर जाड़ा जाड़ा चावल बीच में रह जाएगा और खाते समय मुंह में आएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। चलिए बाकी का सामान डालते हैं। इसमें आधा चम्मच से थोड़ा सा ज्यादा नमक डालेंगे, आधा चम्मच नींबू सत्व डालेंगे। नींबू के फूल भी बोलते हैं ना, ये वही है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसकी जगह आधी कटोरी दही भी डाल सकते हैं। पीसते समय तब आपको थोड़ा सा पानी कम करना पड़ेगा, दही डालेंगे तो। और इसमें भर के दो चम्मच चीनी डालेंगे। ये सब डालने के बाद भी आप थोड़ा सा इस आटे को अच्छे से टेस्ट कर लें। इसमें आप अपने टेस्ट के हिसाब से खट्टा मीठा सब ऐड कर सकते हैं। देखिए नमक चीनी डालकर मैंने थोड़ा सा फिर से मिक्सी चला ली है, मतलब हाथ का काम थोड़ा सा कम। चलिए इस बैटर में का आधा बैटर मैं एक दूसरे बाउल में निकाल लेती हूँ। वैसे आप आटे की कंसिस्टेंसी को देख रहे हैं। इसमें खाने का सोडा डालने से पहले पानी गरम रख लेते हैं हम। एक कढ़ाई को गरम रख लिया है, एक गिलास पानी डालेंगे, पानी को गरम होने देंगे और एक प्लेट को तेल लगा लेंगे।
चारों तरफ से ऊपर से भी लगा लेंगे, मतलब प्लेट की ऊपर की साइड की जो कोर है ना उस पर भी लगा लेंगे। अब ये बैटर में वन फोर्थ चम्मच खाने का सोडा डालेंगे और जल्दी से मिक्स कर लेंगे। देखिए खाने का सोडा डालते ही आटा कैसे फूल कर आ रहा है। इसे इस तरह से बहुत ज़्यादा देर मिक्स नहीं करेंगे, बस कुछ सेकंड ही मिक्स करेंगे। और सोडा डालने के बाद मैंने वीडियो को कट भी नहीं किया है, जल्दी से इस प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। वैसे आटे में बबल्स आप देख सकते हैं। आटे को इस प्लेट में चारों तरफ से फैला लेंगे और इस आटे को इसी प्लेट में एक से दो मिनट इसी तरह रहने देंगे। चलिए पानी तो गर्म हो गया है, गैस का फ्लेम कम कर लिया है। अब इस प्लेट को इसमें रख देते हैं और ढक्कन लगा देंगे। पाँच से सात मिनट इसको स्टीम करेंगे। आटे की क्वांटिटी कम है इसलिए इसको टाइम भी कम लगेगा। ये स्टीम होने तक हम दूसरी प्लेट को भी तेल लगा लेते हैं और दूसरे तरीके से इसको भी स्टीम करेंगे। मैंने थोड़ी सी छोटी प्लेट ली है। दोबारा से मैंने वही बाउल लिया है, जो मिक्सी जार में बचे हुआ आटा है वो डाल लेंगे। देखिए अब इसमें मैं चुटकी से खाने का सोडा डाल रही हूँ, दो चुटकी, मतलब पहले दो उंगलियां और अंगूठा पकड़कर मैं चुटकी बनाती हूँ। इतना ही खाने का सोडा इस आटे के लिए काफ़ी है। जल्दी से मिक्स कर लेंगे। वैसे आप वीडियो में देख सकते हैं कितने बबल्स आ रहे हैं, आटा फूल के ऊपर आ रहा है। वैसे इतने आटे में चार से पाँच लोगों का आराम से नाश्ता हो जाएगा, इतने बने थे ये। चलिए जल्दी से इसको भी इस प्लेट में डाल देते हैं और प्लेट को दो तीन मिनट रेस्ट करने छोड़ेंगे, मतलब ऐसे ही रख देंगे। ऐसे ही रखने से और भी बबल्स आते हैं। उसके बाद स्टीम करेंगे ना तो बबल्स पूरे खुल खुल के आएंगे, जाली पड़ेगी इसमें। इधर दूसरी तरफ ये dhokla भी स्टीम हो गया है। ये पारंपरिक तरीके से बनाया है मैंने। वैसे आप चाहें तो दाल और चावल को सेम क्वांटिटी में मिलाकर चक्की से पीस कर ला भी सकते हैं, वो भी ढोकले काफ़ी अच्छे बनते हैं। और खाली बेसन का भी बनाएंगे तब भी अच्छे बनते हैं। वैसे मैंने आटे में चाकू डाल कर देखी है, आपको तो वीडियो में दिख ही गई है, चाकू पूरी सूखी निकली है। और चलिए ये दूसरी तरफ फिर से कढ़ाई में पानी रखकर मैंने एक रिंग रखी है। अगर आपके घर में ये रिंग नहीं है और आपके पास ये कुकर के अंदर रखने वाली प्लेट है तब भी ये प्लेट आप इसके नीचे रखकर स्टीम कर सकते हैं। चलिए इसे भी पाँच से सात मिनट स्टीम होने देते हैं। ये प्लेट को ठंडा होने देते हैं, तब तक तड़का बनाते हैं। मैंने एक छोटा सा पैन पहले से गरम रख लिया है, तेल डालेंगे। मैंने तेल का बॉटल का लिड सही से बिठाया नहीं है, इसलिए दो तरफ से तेल गिर रहा है। वैसे ये तेल बड़े चम्मच से तीन चार चम्मच है, आप अपनी मर्जी से तेल कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तेल गरम हो गया है, राई डालेंगे। राई के चटकने के बाद ज़ीरा डालेंगे। ज़ीरा डालने के बाद गैस का फ्लेम कम कर लेंगे। इसके बाद एक चम्मच भरकर कलौंजी डालेंगे। दो से तीन चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे। तिल डालने के बाद जल्दी से हरी मिर्च डाल देंगे।
नहीं तो तिल चारों तरफ फैल जाती है। चार से पाँच हरी मिर्च को मैंने इस तरह से छोटा-छोटा कट कर लिया है। मुझे थोड़ा सा तीखा खाना पसंद है। ढोकले के एक बाइट पर एक मिर्ची का टुकड़ा रखकर खाएंगे ना तो बहुत टेस्टी लगता है। और मुट्ठी भरकर कड़ी पत्ता डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम बंद कर लेंगे। तड़का तो तैयार हो गया है और इधर dhokla भी स्टीम हो गया है। देखिए कितना फूल के आया है। चलिए इसमें भी चाकू डालकर देखते हैं। देखिए चाकू पूरी सूखी निकल गई है, मतलब ये dhokla परफेक्ट स्टीम हुआ है। अगर चाकू या चम्मच को थोड़ा सा गीला आटा लग के आता तो आपको और दोबारा दो तीन मिनट स्टीम करना पड़ता। इधर dhokla ठंडा हो गया है, चलिए इसे कट कर लेते हैं। Dhokla इडली पूरी तरह से ठंडा हो तभी अच्छे से निकलते हैं। आप अपनी मर्ज़ी से किसी भी तरह का कट कर सकते हैं, स्क्वायर शेप या डायमंड शेप का। मैंने इस रेसिपी में आपके लिए अंदाजे से भी सोडा डाला है और चम्मच से नाप कर भी सोडा डाला है। आप अगर दोनों तरह से भी बनाएं तब भी आपकी रेसिपी ख़राब ना हो। वैसे आपको मैं दिखाती हूँ, देखिए dhokla कितना परफेक्ट और कितना जालीदार बना है। आप वीडियो को ध्यान से देखकर परफेक्ट रेसिपी को फॉलो करेंगे ना, तब आपका भी ऐसे ही बनेगा। वैसे हर रेसिपी मैं एक दिन पहले बनाती हूँ, बाद में वॉइस ओवर करके अपलोड करती हूँ। हम तीन ही लोग हैं, ज़्यादा हो जाती है तो मैं मेरे फ्रेंड्स को भी देती हूँ। मेरी सहेलियाँ जाली देखकर, इसका सॉफ्टनेस देखकर इतना खुश हो गए, उनको पता ही नहीं चला कि इसमें थोड़ा सा नमक कम था, क्योंकि मैं तो रोज़ा थी तो मैं टेस्ट नहीं करी थी। पर मेरी सहेली सीमा भाभी बोली, जाली देखकर तो इतनी खुशी हो गई कि उसमें क्या कम था क्या ज़्यादा था, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा। और हसीना आपा तो बोल रहे थे आपकी बिरयानी को पीछे छोड़ रहा था dhokla बोलकर। और सच में मैं जब रोज़ा छोड़ के खाई मुझे भी बहुत अच्छा लगा, बहुत ज़्यादा परफेक्ट और टेस्टी बना था। चलिए दोनों ढोकले की प्लेट को तो मैंने कट कर लिया है और तड़के को थोड़ा सा दोबारा गर्म कर लिया है। ये इसके ऊपर फैला देते हैं। ढोकले को इस तरह से प्लेट में रखकर फैलाने से हर पीस पर तेल और बाकी सारा सामान फैल जाता है। बाकी ये दूसरी प्लेट पर भी डाल देते हैं। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। हमेशा की तरह वीडियो रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं और एक अगली वीडियो में और एक टेस्टी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।